और कोशिकाएं जब आपस में जुड़ती हैं तो ऊतक का निर्माण करती है। तो हाँ बच्चों, आज हम इसी चैप्टर यानी ऊतक के बारे में जानेंगे। ऊतक, जिस तरह हमने देखा है कि कोशिका के आधार पर जीवों को दो भाग में बांटते हैं, एक कोशिक जीव और बहुकोशिक जीव। एक कोशिक जीव जैसे अमीबा, तो अमीबा का शरीर तो सिर्फ एक कोशिका से मिलकर बना होता है। उसके शरीर में जितनी भी क्रियाएं होती हैं वह एक कोशिका के द्वारा ही की जाती है। लेकिन जब हम बहुकोशिक जीवों की बात करते हैं तो कोशिकाएं आपस में जुड़ती हैं और यही कोशिकाएं आपस में जुड़कर ऊतक का निर्माण करती हैं। आखिर ये कोशिकाएं कैसे जुड़ेंगी और कितने प्रकार की होती हैं और किस प्रकार से कार्य करती हैं, इन सबों को हम विस्तृत रूप से देखेंगे। कोशिकाओं का वह समूह जिनकी आकृति समान हो और जो समान काम करे उसे ऊतक कहा जाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि कोशिका दो प्रकार के होते हैं, पादप कोशिका तथा जंतु कोशिका। ठीक उसी प्रकार यहाँ ऊतक भी दो प्रकार के होंगे, पादप ऊतक और जंतु ऊतक। इस पूरे अध्याय में हमें इन्हीं दोनों ऊतकों के बारे में जानना है। तो आज के इस एपिसोड में हम पादप ऊतक के बारे में जानेंगे। अगर पौधों की संरचना को हम देखें तो पौधों में जो वृद्धि देखी जाती है, क्या पौधों का सभी अंग हर वक्त वृद्धि करता है? नहीं ना। यहाँ पौधों में जो वृद्धि होती है वह निश्चित होती है। कुछ भाग वृद्धि करते हैं जबकि कुछ भाग अस्थायी हो जाते हैं। तो यहाँ उस गुणों के आधार पर पादप ऊतक को पुनः दो भागों में विभाजित किया जाता है, विभाज्योतक तथा अस्थायी ऊतक। विभाज्योतक यानी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। विभाज्योतक शब्द से जहां हमें पता चल रहा है विभाज जोड़ ऊतक, दो भागों में यह बटा हुआ है, यानी वैसे ऊतक जिनका विभाजन संभव हो, वैसे पादप ऊतक जो विभाजित हो सके, वैसे पादप ऊतक जो पौधों में वृद्धि के लिए जिम्मेदार होते हैं, उन्हें ही हम विभाज्योतक कहते हैं। यहाँ विभाज्योतक को और अधिक समझने के लिए हम एक पौधे का सहारा लेते हैं। इस पौधे को अगर हम देखें तो ये बताओ बच्चों कि यहाँ इस पौधे में कहाँ-कहाँ से वृद्धि संभव है। शायद तुम सभी जानते होंगे कि यह जड़ से बढ़ सकता है, इसका शीर्ष भाग बढ़ सकता है, इसकी टहनियाँ बढ़ सकती हैं और इसकी मोटाई भी बढ़ सकती है। इन्हीं गुणों के आधार पर विभाज्योतक को पुनः तीन भागों में बांटा जाता है। वैसे विभाज्योतक जो पौधों के शीर्ष में, शीर्ष यानी एपेक्स, एपेक्स मतलब एपिकल पार्ट यानी शीर्ष वाला हिस्सा, वह शीर्ष वाला हिस्सा तना का ऊपरी भाग भी हो सकता है और जड़ का निचला भाग भी हो सकता है, दोनों ही भाग शीर्ष भाग कहलाता है। तो वैसे ऊतक जो पौधे के शीर्ष में उपस्थित हो तथा विभाजन कर इसकी वृद्धि के लिए जिम्मेदार हो, वैसे ऊतक को शीर्षस्थ विभाज्योतक कहा जाता है, यानी शीर्ष पर उपस्थित विभाज्योतक जो इसकी लंबाई को बढ़ाने के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो यह पहले प्रकार का विभाज्योतक है। दूसरे प्रकार का विभाज्योतक कहलाता है अंतर्वृष्ट विभाज्योतक, यानी पौधे में जब अभी यह पौधा छोटा है लेकिन जैसे जैसे ये बड़ा होगा इसकी टहनियाँ और टहनियों के बीच की गांठें भी बड़ी होंगी, तो वह जो लंबाई बढ़ती है यानी गांठों के बीच की जो लंबाई बढ़ती है वह अंतर्वृष्ट विभाज्योतक के कारण ही बढ़ती है। तो अंतर्वृष्ट विभाज्योतक का स्थान गांठों के बीच में होता है। तीसरे प्रकार का विभाज्योतक जिसे पार्श्व विभाज्योतक कहा जाता है। पौधे जब बड़े होते हैं तो उनके जड़ और तना की मोटाई भी बढ़ती है, तो यह जो मोटाई, इनका गर्थ जिसे कहा जाता है, इसकी तने की मोटाई में वृद्धि या जड़ की मोटाई में वृद्धि जो संभव है वह पार्श्व विभाज्योतक के कारण ही हो पाता है। तो पार्श्व विभाज्योतक जिम्मेदार होता है किसी भी पौधे के तने और जड़ों की मोटाई को बढ़ाने के लिए। पार्श्व का अर्थ होता है अगल बगल, यानी उसके चौड़ाई को, यानी उसकी मोटाई को बढ़ाने में वह मदद करता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि विभाज्योतक तीन प्रकार के हुए, शीर्षस्थ विभाज्योतक जो जड़ और तना के शीर्ष में उपस्थित है, अंतर्वृष्ट विभाज्योतक जो गांठों के बीच उपस्थित है, और तीसरा पार्श्व विभाज्योतक जो पौधे की मोटाई को बढ़ाते हैं। अब आगे हम देखेंगे कि किस प्रकार विभाज्योतक अस्थायी ऊतक में परिवर्तित होता है और अस्थायी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं। विभाज्योतक का जब वृद्धि बंद हो जाता है तो वह अस्थायी ऊतक में परिवर्तित हो जाता है। अस्थायी ऊतक वैसा ऊतक जिसका विभाजन संभव नहीं होता है। अस्थायी ऊतक दो प्रकार के होते हैं, सरल अस्थायी ऊतक और जटिल अस्थायी ऊतक। सरल अस्थायी ऊतक, जैसा कि नाम से ही हमें पता चल रहा है कि यह सरल कोशिकाओं यानी एक ही प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। सरल अस्थायी ऊतक को पुनः तीन भागों में विभाजित किया जाता है, पहला पैरेन्काइमा, दूसरा कोलेनकाइमा और तीसरा स्क्लेरेन्काइमा। आखिर ये पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा ये कैसे होते हैं और ये कहाँ पाए जाते हैं, इसे जानने के लिए हम एक एक करके तीनों के बारे में जानेंगे। जैसे पैरेन्काइमा, जब हम गाजर या मूली खाते हैं तो उनके अंदर हम देखते हैं कि जो खाली स्थान होता है वह पूरी तरह से किसी एक ही प्रकार की कोशिकाओं से भरा होता है और वही होता है पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा शब्द पैकिंग शब्द से लिया गया है। पैकिंग यानी कोई भी खाली जगह जो पौधे में होता है उसको पैक करने का, भरने का काम पैरेन्काइमा के द्वारा किया जाता है। पैरेन्काइमा की कोशिका भित्ति पतली होती है और पैरेन्काइमा जीवित कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। आखिर यह जीवित कोशिका क्या होता है? तो जीवित कोशिका हम वैसी कोशिकाओं को कहेंगे जिसमें कोशिका द्रव्य भरपूर मात्रा में पाया जाए तथा जिसकी कोशिका भित्ति काफी पतली हो, तो उसे हम जीवित कोशिका कहेंगे और पैरेन्काइमा जीवित कोशिका का ही एक उदाहरण है। पैरेन्काइमा की कोशिकाओं के बीच काफी रिक्त स्थान पाया जाता है, यानी खाली जगह पाया जाता है। तो यह जो पैरेन्काइमा की संरचना है यह कुछ इस तरह से होंगी कि इनकी कोशिकाओं की दीवारें काफी पतली और इनके कोशिकाओं के बीच खाली स्थान पाया जाएगा। पैरेन्काइमा का मुख्य कार्य होता है संग्रहण करना, पदार्थ यहाँ जाकर संग्रहित होते हैं। पैरेन्काइमा कुछ विशेष रूप की आकृतियों में भी परिवर्तित हो जाते हैं, जैसे कुछ पैरेन्काइमा में हरित लवण पाया जाता है। कभी-कभी आप देखते होंगे कि आलू का कुछ भाग हरा हो जाता है, तो यह जो हरा आलू है वह पैरेन्काइमा का ही परिवर्तित रूप, जिसे क्लोरेनकाइमा कहा जाता है। क्लोरेनकाइमा यानी उसमें क्लोरोफिल का निर्माण हो चुका है, तो वैसे पैरेन्काइमा को क्लोरेनकाइमा कहा जाता है। तथा दूसरे प्रकार का पैरेन्काइमा हम जलीय पौधों में भी देखते हैं। जलीय पौधे पानी के ऊपर उत्प्लावित होते हैं, यानी तैरते हैं, और वह इसलिए तैर पाते हैं क्योंकि उनके अंदर जो पैरेन्काइमा होता है वह एरेनकाइमा में परिवर्तित हो जाता है। एरेनकाइमा की संरचना के बीच, जैसे हम स्पंज का उदाहरण ले सकते हैं कि स्पंज के बीच में हवा भरा रहता है, ठीक उसी तरह से एरेनकाइमा के बीच भी हवा भरा होता है, जिसके कारण जलीय पौधे पानी की सतह पर तैर पाते हैं। तो वह भी पैरेन्काइमा का ही परिवर्तित रूप है। अब इसके बाद हम अगले प्रकार के सरल अस्थायी ऊतक यानी कोलेनकाइमा के बारे में जानेंगे। कोलेनकाइमा भी जीवित कोशिकाओं से ही मिलकर बना होता है, लेकिन इनकी जो कोशिका भित्ति है उसमें सेल्यूलोज की थोड़ी मोटी परत जम जाती है, तो इसलिए इनकी जो संरचना होती है वो काफ़ी किनारों से मोटी पतली होती है तथा इनकी कोशिकाओं के बीच कम रिक्त स्थान होता है, यानी अंतरा कोशिका स्थान इनमें बहुत कम पाया जाता है।
और अगर कोलेनकाइमा को हम एक छोटे पौधे में देखें तो उसे हम और भी अच्छी तरह समझ पाएंगे। यह जो पौधा है इसके अगर तना को हम नीचे झुकाते हैं तो यह नीचे झुक तो जाता है लेकिन वापस से यह खड़ा हो जाता है। अर्थात इसमें लचीलापन तो है लेकिन साथ-साथ यह थोड़ा सा इसमें थोड़ी सी इसमें कठोरता भी देखी जा रही है और यही कोलेनकाइमा का कार्य है। यानी कोलेनकाइमा पौधे को यांत्रिक सहायता प्रदान करता है, यह इसे खड़ा रहने में मदद कर रहा है और यह कोलेनकाइमा लचीलापन भी प्रदान करता है। तो इस प्रकार से कोलेनकाइमा का कार्य क्या हुआ, यह यांत्रिक सहायता प्रदान करता है और पौधों में लचीलापन भी बनाए रखता है। पत्तियों के वृंत में भी, पत्तियां भी जो हम देखते हैं कि पत्तियां भी इस तरह से, ये जब भी पौधे खड़े होते हैं तो पत्तियां झुकती नहीं हैं बल्कि उठी रहती हैं। यह भी कोलेनकाइमा के कारण ही संभव हो पाता है क्योंकि पत्तियों के पर्णवृंत में भी कोलेनकाइमा पाया जाता है। अगला सरल अस्थायी ऊतक होता है स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा हमने देखा कि पैरेन्काइमा और कोलेनकाइमा जीवित कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, जबकि स्क्लेरेन्काइमा मृत कोशिकाओं से बनकर मिलकर बना होता है। अर्थात इनकी कोशिकाओं के अंदर कोशिका द्रव नहीं पाया जाता है तथा इनकी कोशिका भित्ति में लिग्निन नाम का पदार्थ पाया जाता है जो उसकी कोशिका भित्ति को मोटा कर देता है। और यह प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है कि स्क्लेरेन्काइमा की कोशिका भित्ति में किस पदार्थ का जमाव होता है, और वह है लिग्निन। यह कोशिकाओं को दृढ़ बनाता है यानी मजबूती प्रदान करता है। जैसे अगर हम अमरूद को खाएं या नाशपाती को खाएं तो उसमें हम देखते हैं कि उसके अंदर एक कठोरता होती है, या फिर हम नारियल के छिलकों को भी देखें तो उसमें एक कठोरता होती है। यह कठोरता स्क्लेरेन्काइमा के कारण ही संभव हो पाता है। अर्थात पौधों में जो भी दृढ़ भाग है वह स्क्लेरेन्काइमा के निर्माण के कारण ही होता है। स्क्लेरेन्काइमा।